दोस्तों, police डिपार्टमेंट में acp यानी कि असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ police का रैंक काफ़ी ऊंचा होता है और ज़्यादातर लोग acp बनना चाहते होते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि acp kya hota hai और acp kaise bane. साथ ही हम ये भी जानेंगे कि acp का फुल फॉर्म क्या होता है। लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना जरूर बताइए कि आप लोग क्या पढ़ाई करते हो। तो अब जान लेते हैं सबसे पहले कि acp kya hota hai. तो दोस्तों, acp का फुल फॉर्म होता है असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ police, ये इसका फुल फॉर्म है। acp की पोस्ट भारतीय police में एक उच्च रैंक होती है। इनके पास तीन स्टार लगे हुए होते हैं। acp का पद police department, income tax department और सेल्स टैक्स डिपार्टमेंट में होता है। acp का काम कानून व्यवस्था को बनाए रखना और होने वाली किसी भी हिंसक घटनाओं को रोकने का होता है। एक acp के अंडर में एक जिले के सभी police थाने आ जाते हैं जिसका वो नेतृत्व करता है। तो अब आप लोगों को पता चल गया होगा कि acp kya hota hai. तो अब जान लेते हैं कि अगर आपको acp बनना है तो उसके लिए क्या-क्या तैयारी करनी होगी, यानी कि acp kaise bane. तो acp यानी कि असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ police दो तरीकों से बना जा सकता है। पहला तरीका होता है कि आप खुद police विभाग में नौकरी करते होने चाहिए और कुछ सालों के बाद जब आपको प्रमोशन मिलता है तब जाकर आप acp बन सकते हैं। लेकिन इससे इसके लिए जरूरी है कि आप पहले से ही police विभाग में किसी ना किसी पद पर नौकरी करने के लिए एलिजिबल होने चाहिए या फिर नौकरी कर रहे होने चाहिए। उसके बाद आपके नौकरी के अनुभव के आधार पर जब जब आपको प्रमोशन मिलता है उसके बाद आगे जाके आप acp बन सकते हैं। और दूसरा तरीका भी है acp बनने का, तो दूसरे तरीके में आपको यूपीएससी परीक्षा अच्छे मार्क्स के साथ में पास करनी होती है और उसके बाद आप acp बन सकते हैं। यूपीएससी क्या होता है इसके बारे में अगर आपको आइडिया नहीं है तो ऊपर आई बटन पे मैं वीडियो का लिंक दे रहा हूँ, वहां से आपको पता चल जाएगा कि यूपीएससी क्या होता है। दोस्तों, acp बनने के लिए सबसे पहले भारत का नागरिक होना अनिवार्य होता है और साथ-साथ आप मानसिक और शारीरिक रूप से फिट भी होने चाहिए। acp की सैलरी की अगर हम बात करें तो इन्हें सरकार द्वारा सत्रह हजार रुपये से लेकर के एक लाख रुपए तक की सैलरी के रूप में दिया जाता है। तो अब आप लोगों को पता चल गया होगा कि acp kya hota hai और acp kaise bane. तो आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे ही इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।